Hello, good afternoon, good afternoon to all of you. Good afternoon सभी महारथियों को, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। जय हिंद, जय भारत। जल्दी से एक बार सभी महारथियों कंफर्म करें, वॉइस, वीडियो क्वालिटी सब कुछ क्लियर है, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं है। Good afternoon Grijesh, Anjali, Shruti, Neelam, Dev, Yashpal, Mohit, Tanu, Akanksha, Shubham, Ravi, good afternoon Hrithik, Vishal, good afternoon to all of you. All okay है? जल्दी से कंफर्म करते हैं। चलिए तो फिलहाल आज की आपकी सेवा प्रारंभ करते हैं। और आज जो हम आपको पढ़ाने वाले हैं ये तो आपने बहुत देखे होंगे। आप किसी भी स्टेट में पुलिस का एग्जाम दे रहे हो, किसी भी स्टेट के पुलिस के एग्जाम देते हैं, ये आज जो पढ़ाने वाले हैं ये सभी पुलिस के एग्जाम में तो स्पेशली बहुत पूछे जाते हैं। और ये होता है आपका डेसिमल फ्रैक्शन, यानी कि दशमलव भिन्न। अब ये दशमलव भिन्न क्या होता है बाबूजी, इसकी बात करते हैं सीधे। चलिए तो फिलहाल हमें याद है जब हम बहुत छोटे थे तो हम जब एक को तीन से डिवाइड करते थे तो एक तीन से डिवाइड नहीं होता था। जब मतलब जब छोटे होते हैं आपको ज्यादा पता नहीं होता है और मन में बहुत सारी बातें चलती हैं, तो एक को तीन से डिवाइड करते हैं तो point three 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 आता है। तो मन में ये चलता है कि कभी तो ऐसा होगा जो थ्री आपका डिवाइड होगा, तो फिर आप कैलकुलेटर से करते हैं, और जब आप कैलकुलेटर से करते हैं तो पूरी स्क्रीन कैलकुलेटर की भर जाती है थ्री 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 से, लेकिन वो थ्री खत्म नहीं होता। तो ऐसे नंबर, ऐसी संख्याएँ जब कभी किसी भिन्न को, किसी भिन्न में अंश को हर से डिवाइड किया जाता है और वो कभी भी कंप्लीटली डिवाइड नहीं होता, लेकिन वो रिपीट होना स्टार्ट कर देता है, तो ऐसे भिन्न को कहा जाता है दशमलव भिन्न, डेसिमल फ्रैक्शन। तो जैसे हम यहां पर देख रहे हैं कि ये हमारा क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो यहां जब हम एक को तीन से डिवाइड करते हैं तो point three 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 repeat होता है, तो इसको हम पॉइंट थ्री बार भी लिख देते हैं। क्या लिख देते हैं? पॉइंट थ्री बार। दूसरा, अगर मान लीजिए यहां पर ऐसे ही अगर आपका होता six three six three six three, ये सिक्स थ्री रिपीट होता तो हम इसको लिखते हैं पॉइंट सिक्स थ्री बार।
अगर यहीं पर आपका मान लो three two one three two one three two one ये रिपीट होता तो हम लिखते पॉइंट थ्री टू वन पे बार। ऐसे ही मान लीजिए आपका होता four seven two eight four seven, इसको थोड़ा सा ऐसे लिख लेते हैं, रिपीट होता point zero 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 three zero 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 three zero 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 three. तो अगर ये रिपीट होता तो यहां पर जीरो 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 थ्री रिपीट हो रहा है तो इस पे बार लगा देते। तो ऐसे भिन्न जो कभी भी कंप्लीटली डिवाइड नहीं होते लेकिन रिपीट होना स्टार्ट कर देते हैं, तो ऐसी संख्याओं को दशमलव भिन्न कहते हैं। और इसे करने का सिंपल तरीका क्या है कि यहां पर जो भी नंबर आपका रिपीट हो रहा होता है, जैसे यहां तीन रिपीट हो रहा होता है तो वो तीन के ऊपर बार लगा देगा। जहां छह तीन छह तीन छह तीन छह तीन रिपीट हो रहे हैं तो छह तीन के ऊपर बार लगा देगा। और यहां three two one three two one three two one repeat हो रहे हैं तो थ्री टू वन के ऊपर बार लगा देगा। तो अब वो आपको ये एग्जाम में दो तरीके से देगा इसी क्वेश्चन को, या तो ऐसे लिख के देगा या फिर ऐसे लिख के देगा। इन दोनों में से कुछ भी लिख करके आपसे वो ये पूछेगा। तो हम कैसे करेंगे, इसके लिए क्या करते हैं, सबसे पहले सभी महारथी दो मिनट ध्यान से देखिएगा। अगर किसी क्वेश्चन में सीधे पॉइंट के बाद किसी संख्या पे बार लगा हो तो आप क्या करेंगे, जैसे एक संख्या के ऊपर बार है, अगर एक संख्या के ऊपर बार है तो एक नौ से डिवाइड कर दो, यही आपका आंसर हो गया। ऐसे ही यहां 63 में दो संख्याओं के, दो अंकों के ऊपर बार है और दो अंकों के ऊपर बार है तो दो नौ से डिवाइड कर दो। अगर ये डिवाइड हो रहा है जैसे तीन से ये 21 बार, तीन से ये 33 बार, तो इसे डिवाइड कर सकते हैं। ऐसे ही थ्री टू वन में तीन अंकों के ऊपर बार है तो तीन नौ से डिवाइड करेंगे और तीन नौ से डिवाइड करोगे तो तीन से इसे काटोगे तीन एकम तीन, तीन सत्ते इक्कीस और ये आपका तीन सौ तैतीस, यही आपका आंसर हो गया। ऐसे ही यहां पर इसमें एक दो तीन चार, चार अंकों के ऊपर बार है तो चार नौ से क्या कर देंगे, डिवाइड। और जब आप इसे चार नौ से डिवाइड करेंगे तो ये आपका तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो सबसे पहला, सबसे पहला क्वेश्चन जो इसमें बनता है डेसिमल फ्रैक्शन में, वो आपके सामने स्क्रीन पर है और आप चाहो तो नोटबुक में अपनी कहीं पर लिख लो, ठीक है। ध्यान से देखिएगा कि अपनी नोटबुक में कहीं पर लिख लो कॉपी में कि कभी भी किसी भी संख्या के ऊपर बार सीधे दशमलव के बाद स्टार्ट हो जाए, दशमलव के बाद सीधे बार आ जाए, तो जितने अंकों के ऊपर बार होता है उतने ही अंक, उतने ही नौ से क्या कर देना है, डिवाइड। सेवा हो गई समाप्त। जल्दी से बताओ क्या आप सबको यह समझ में आ गया है?
क्यों नौ से डिवाइड कर रहे हैं? आराम करो, अभी बताएंगे। समझ में आ गया? कोई दिक्कत तो नहीं है? चलो, अब इसमें आपके मन में एक डाउट आ गया होगा, दूसरा वाला क्वेश्चन जो बनता है, इसमें तीन चार क्वेश्चन बनते हैं आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, वैसे तो बहुत बनते हैं, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से तीन चार क्वेश्चन बनते हैं। पहला ये हो गया। दूसरे में क्या होगा, यहां जो बार होगा वो स्टार्टिंग से नहीं होगा, स्टार्टिंग से बार नहीं होगा, एक या दो अंक छोड़ने के बाद आपका बार क्या होगा, रिपीट होगा। जैसे हम आपको दूसरा एग्जाम्पल दिखाते हैं, अभी रुकिए, तुम कहां से आ गए, चलो जैसे हम यहां पर आपके सामने कुछ संख्याएं लिखते हैं और हमें उम्मीद है उन संख्याओं को समझाने के बाद आपको और भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। जैसे यहीं पर हम आपसे कहें पॉइंट फोर थ्री बार, अब देखो फोर पे बार नहीं है, केवल थ्री पर बार है। हम आपसे कहें पॉइंट सिक्स टू वन बार, हमने यहां पे बार लगाया है। हम यहीं पर आपसे कहते सिक्स टू वन बार, अब देखो दोनों में अंतर है। यहां पर आप नोटिस कर रहे होंगे वही सिक्स ट्वेंटी वन है, तो यहां पर वही सिक्सटी ट्वेंटी वन है, यहां भी सिक्स ट्वेंटी वन है, लेकिन यहां पर जो बार है वो ट्वेंटी वन पर है और यहां पर जो बार है वो केवल वन पर है। इसका मतलब जानते हैं, पॉइंट फोर थ्री बार का मतलब होता है पॉइंट फोर, अब आपका केवल थ्री रिपीट हो रहा है, फोर थ्री नहीं रिपीट हो रहा, केवल थ्री हो रहा है। पॉइंट सिक्स टू वन बार का मतलब होता है कि हमारा टू वन के ऊपर बार है तो टू वन हमारा रिपीट हो रहा है, ये इसका मतलब होता है। ऐसी पॉइंट सिक्स टू वन का मतलब होता है पॉइंट सिक्स टू वन हमारा रिपीट हो रहा है, मतलब वन पे बार है। और भी हम एग्जाम्पल ले सकते हैं, पहले इनको समझ लेते हैं, ठीक है। सबसे पहले यह समझो कि जैसे हमारा पहले वाला है पॉइंट के बाद ए बी बार, ये हमारा बार है, तो ऐसी संख्याओं में आप क्या करते हैं, जो संख्या ऊपर लिखी हुई है वो तो आपको लिखनी ही है। दो मिनट समझिएगा, स्टार्टिंग में हो सकता है थोड़ा सा आपको अजीब लगे, लेकिन आगे आपको बहुत आसान लगेगा। तो अगर आपका जैसे ए बी पे बार है तो आप जो भी संख्या है उसमें जिस पे बार नहीं है उसे ऊपर तो क्या कर देंगे, माइनस। जैसे ए बी में से ए पर बार नहीं है तो ए को ऊपर माइनस कर देंगे। अब नीचे क्या आएंगे, हमने बताया था जितने अंकों पे बार होता है उतने ही नौ से क्या कर देते हैं, डिवाइड। तो जितने अंकों पे बार है उतने नौ से डिवाइड, और जिस पे बार नहीं है उतने क्या लगा देंगे, जीरो। जैसे एक पे बार है तो एक तो नौ आ गया, और इससे पहले एक संख्या पे बार नहीं है तो उतने क्या आ जाएंगे, जीरो। अब जैसे और देखिए, अगर यहीं पर हमारा आता है जैसे ए बी सी में बी सी पे बार हो, तो अब आप हमें बताइए हमने क्या बताया, ऊपर क्या करेंगे, जिस पे बार नहीं है उसे तो माइनस कर देंगे, और नीचे क्या करेंगे, दो अंकों के ऊपर बार है तो दो तो नौ आ जाएंगे, और एक अंक के ऊपर बार नहीं है तो एक क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा।
ऐसे ही सपोज करिए यहां पर पॉइंट ए बी सी में केवल सी पर बार होता, तो अब हम क्या करेंगे, ए बी सी में से जिस पे बार नहीं है ऊपर तो उसे माइनस कर देंगे, ठीक है, और नीचे क्या करेंगे, एक संख्या पे बार है, एक अंक पे बार है तो एक तो नौ आ जाएंगे, और दो पे बार नहीं है तो दो आपके क्या आ जाएंगे, जीरो। अब ऐसे ही और भी आगे आपकी बहुत सारी कंडीशन बन सकती हैं, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। तो कैसे करेंगे बताओ पहला, अब बताइए। तो पहला आपका जो होगा वो पॉइंट थ्री फोर थ्री पर बार है, तो हमने क्या बताया था, जिस पे बार नहीं है, चार पे बार नहीं है तो ऊपर चार को माइनस कर दो, नीचे क्या करोगे, नीचे एक संख्या पे बार मतलब एक नौ, एक पे बार नहीं है मतलब एक जीरो। तो जिन पर बार होगा उतने अंक आपके, जितने अंकों पे बार होगा उतने ही नौ नीचे आ जाएंगे, और जिस पे बार नहीं होगा उतने जीरो। तो ये आपका हो जाएगा उनतालीस बटे नब्बे, तीन से काट सकते हैं, तेरह बटे तीस, यही आपका आंसर, खत्म, कुछ है ही नहीं। अब आप सब कर सकते हैं, बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों के आंसर आ रहे हैं, इससे अच्छी बात कुछ हो नहीं सकती। अब बताओ, जैसे 621 है, ऊपर क्या आएगा, छह पे बार नहीं है तो छह को घटा दो, नीचे दो पे बार है तो दो नौ, और एक पे बार नहीं है तो एक जीरो। तो ये हो गया 615, 21 से 6 माइनस होगा 615 बटे 990। अब काट लो, काटोगे तो तीन से ये दो बार और तीन पंजे पंद्रह, दो सौ पांच, तीन से ये आपका 330, यही आपका आंसर। आ गया समझ में या नहीं आया बताइए, आ गया, कर लोगे? अब बताओ 621 में क्या करोगे, 621 में से बासठ पे बार नहीं है तो बासठ को ऊपर तो माइनस कर दोगे, नीचे एक पे बार है तो एक नौ, दो पे बार नहीं है तो दो जीरो। अब हटा लो इसको, ठीक है, तो आपका यहां पर आ जाएगा नाइन और यहां पर आपका 61 से 6 माइनस करोगे 55, तो 559 बाई 900, यही आपका आंसर हो गया। तो अगर अब आपका ऐसा कोई भी क्वेश्चन आएगा तो हमें उम्मीद है अब आपको दिक्कत नहीं होगी। अब हम आपको जैसे यहां पर दो क्वेश्चन लिख देते हैं, पॉइंट थ्री टू फाइव बार और point zero six, point zero six bar, जैसे ये दो नंबर हैं, अब इन्हें करिए। आ गया, सबको क्लियर है? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत ज्यादा आंसर आ रहे हैं। अपने अपने नाम सब ले लो, अभी हम आपके नाम लेंगे थोड़ी देर में, अभी आप अपने अपने नाम खुद ले लो। ये दो क्वेश्चन करिए, हो रहे हैं? अरे हम सामने से हट जाए ना, कर लोगे ना? <laughs> चलो कर लोगे तो बहुत अच्छी बात है। अब इसमें 325 है, 325 में से आप देखेंगे 3 पे बार नहीं है तो ऊपर माइनस कर दो, 2 पे बार है तो 2 9, और 1 पे बार नहीं है तो 1 0, तो 322 बटे 990, 2 से काट सकते हो, काटो तो काट लो, वैसे तो कोई बहुत बड़ी बात है नहीं इसमें, ठीक है। तो 2 से काटोगे तो 161 और 2 से काटोगे तो दो चौक आठ, दो ने अठारह, दो पंजे दस, चार सौ पचानवे, one sixty one by four ninety five. जितने भी बच्चे हैं बिल्कुल सही हैं, बहुत अच्छे हैं, उनसे अच्छे बच्चे क्या खैर हो सकते हैं। अब ये बताइए point zero six bar, only six पे बार है तो जीरो सिक्स से जीरो पे बार नहीं है तो जीरो माइनस, और एक पे बार है तो एक नौ, एक पे बार नहीं है तो जीरो, तो ये हो गया six by ninety, six by ninety मतलब वन बाई फिफ्टीन। अब बताइए क्लियर है? कोई दिक्कत? हो जाएगा। अब ये एग्जाम में आएगा तो हो जाएगा। दो बताए हैं अभी आपको, एक पैटर्न और है, उसके बाद हम करेंगे आराम और महारथियों आप लोग करोगे काम। तो पहला तो हमने आपको यह बताया कि सीधे सीधे बार जो है वो दशमलव के बाद सीधे आ जाता था। फिर हमने आपको बताया कि जो बार है वो सीधे ना आकर के एक आध अंक छोड़कर आता है। अब पहले हम इस पे कुछ क्वेश्चन आपको दिखा देते हैं, फिर उसके बाद एक पैटर्न और है इसका डेसिमल फ्रैक्शन का जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है, उसे हम कराएँगे। लेकिन उससे पहले हम आपको ये पहले ये वाली स्लाइड हम आपसे करवा लेते हैं। चलिए, तो चार क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुके हैं, देखते हैं कौन हीरो इन क्वेश्चन को बनाएगा जीरो। चलो लग जाओ महारथियों, भेज दो इन क्वेश्चन को नानी के घर। कौन करेगा नेक काम, ये नेक काम कौन करेगा? चलिए चार क्वेश्चन आपके सामने हैं। Point five three two bar, thirty two पर बार है, और यहां पर point zero eight three six bar. ये सभी क्वेश्चन आपके सामने जो स्क्रीन पे लिखे हुए हैं ये लास्ट टू ईयर के क्वेश्चन हैं, जो लास्ट टू ईयर किसी ना किसी एग्जाम में आए हुए हैं। Very good Vikas, Neelam, Pawan, Gaurav, Satyam, genius, बहुत बढ़िया, मुकेश, तनु, बहुत खूब, बहुत बहुत बढ़िया, कुमार, अमानत, रामचरण, बालाराम, क्या बात है।
बेहतरीन, बहुत ही खूब, बहुत ही खूब महारथियों, क्या बात है, बहुत बहुत बढ़िया। तो कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, ये 532 है तो 532 में से ऊपर एक पांच पर बार नहीं है तो ऊपर पांच माइनस कर देंगे, नीचे दो अंकों पे बार है तो दो नौ, और एक पे बार नहीं है तो एक जीरो, तो ये हो गया 527 बटे 990। ऑप्शन में यही दिया गया है तो ज्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं है। इससे आसान क्वेश्चन आपको कहां मिलेगा? और बिल्कुल रिसेंटली जो एग्जाम में पूछे गए ना, आपके लेवल, आपके एग्जाम्स में, कांस्टेबल के एग्जाम में या फिर आपके रेलवे के एग्जाम में, क्योंकि इन लेवल, इन एग्जाम्स का लेवल सेम ही रहता है, तो वहां के ये क्वेश्चंस हैं आपके बिल्कुल लास्ट टू इयर्स के। अगला देखिए, अब आप देखेंगे zero eight three six, zero eight three six. अब इससे जीरो एट पे बार नहीं है तो जीरो एट को घटा देंगे, इसके बाद दो अंकों पे बार है तो दो नौ, और दो पे बार नहीं है तो दो जीरो। तो भैया जी ये 836 से 8 घटाओगे तो 828 बचेगा और ये निन्यानवे सौ। वैसे तो ये और कट जाएगा लेकिन इसने काटने की जरूरत नहीं की है, तो अच्छी बात है हमारे लिए, तो हम तो यहीं से टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। अच्छा और भी कट सकता है क्या? ये कट सकता है? काटने की जरूरत नहीं है, ऑप्शन मैच कर रहा है, जरूरत क्या है फालतू में। चलो बताओ महारथियों, अगला क्वेश्चन बहुत बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अब आपको कहा है पॉइंट जीरो थ्री सेवन बार को P upon Q के रूप में व्यक्त कीजिए, जहां P एक पूर्ण संख्या है और Q एक प्राकृतिक संख्या, सब कुछ दिखावा है। अरे भाई जीरो थ्री सेवन में से जीरो थ्री पर बार नहीं है तो जीरो थ्री को घटा देंगे। अब बार कितने पर है? एक अंक पर बार है तो एक नौ, और दो अंकों पे बार नहीं है तो दो जीरो, तो चौंतीस बटे नौ सौ, और चौंतीस बटे नौ सौ को दो से काट सकते हैं क्योंकि ऑप्शन में तो ये है नहीं, तो सत्रह बटे चार सौ पचास है ना। इजी इजी नहीं बोलना है इसको, ये आसान नहीं है, ये बहुत आसान है, ठीक है। ये आपका आसान नहीं है, ये आपका बहुत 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 ज्यादा आसान है। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑप्शन ए होगा, बिल्कुल सही। अब देखो तीन सही थ्री पॉइंट वन फोर बार। देखो तीन की तो दिक्कत नहीं है, दिक्कत पॉइंट वन फोर बार की है, इसको ही करो सॉल्व। पॉइंट वन फोर बार का मतलब होता है फोर्टीन में एक के ऊपर बार नहीं है तो एक को घटा दो। अब एक पे आपका बार है तो एक नौ, एक पे बार नहीं है तो एक ज़ीरो, तो ये हो गया तेरह बटे नब्बे। तो तीन तो पूरा आएगा, तेरह बटे नब्बे और आएगा, तो ऑप्शन ए, इसका भी ऑप्शन ए सही है। समझ में आ गया? अगर अब ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो क्या आप इस क्वेश्चन को दान कर देंगे या इस क्वेश्चन को नानी के घर भेज देंगे? जल्दी से कंफर्म करें। कर देंगे ना? कर पाओगे ना कर पाओगे? छोड़ दोगे या फोड़ दोगे? जल्दी से बताइए, छोड़ दोगे या फोड़ दोगे? चलो अच्छी बात है, फोड़ दोगे तो नानी के घर जाएगा। अब देखो इसमें दो तरीके हो गए ना, एक तो बार स्टार्टिंग से रिपीट होता है, वो तो बहुत आसान है, बार स्टार्टिंग से रिपीट ना हो तो ये भी आसान है। अब देखो तीसरा पैटर्न ये वाला, इसमें इसका जोड़ घटाओ, जोड़ घटाओ गुणा भाग, जोड़ घटाओ गुणा भाग। पहली स्लाइड हम करेंगे, उसके बाद अगली स्लाइड आप करोगे, है ना, एक हम करेंगे एक आप करोगे। पहले हम इसको समझा दें। इसमें देखो एक क्वेश्चन ऐसा है जो आप गलत करते हैं लेकिन आज के बाद नहीं करेंगे। जैसे ये देखो, पहली स्लाइड हमारे नाम की, दूसरी स्लाइड आपके नाम की। ये देखिए <laughs> ऐसा क्वेश्चन बिल्कुल आएगा, ऐसा नहीं आएगा तो दूसरा वाला आएगा। फ्रैक्शन में बहुत सारी वैरायटी है और फ्रैक्शन से कोई ना कोई पैटर्न कंफ्यूज कंफर्म आपका पूछा जाएगा, इसके बारे में कंफ्यूज होने की जरूरत ही नहीं है। अब ये देखिए, यहां पर आपसे कहा गया है point three two bar plus point four three bar. देखो यहां थ्री टू बार का मतलब होता है थर्टी टू के नीचे नाइनटी नाइन, क्योंकि दो अंकों के ऊपर बार है, और इसका मतलब होता है फोर्टी थ्री के में दो अंकों के ऊपर बार है तो इसका मतलब भी नाइनटी नाइन। अब आप इनको जोड़ोगे तो तीन और चार आपका सात हो जाएगा, दो और तीन आपका पांच हो जाएगा, बटे में आपका नाइनटी नाइन हो जाएगा। अब जैसे कि बत्तीस बटे निन्यानवे को हम पॉइंट थ्री टू बार लिख सकते हैं, तैतालीस बटे निन्यानवे को पॉइंट फोर थ्री बार लिख सकते हैं, तो पिचहत्तर बटे निन्यानवे को पॉइंट सेवन फाइव बार लिख सकते हैं। लिख सकते हैं या नहीं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो ये हमारा हो गया लॉजिक। अब हम बात करते हैं ऐसा क्वेश्चन कभी भी आपका आता है बाबूजी, ध्यान से देखिएगा इस क्वेश्चन को। अगर ऐसा क्वेश्चन कभी भी आपका आता है जिसमें बार आपका इक्वल नंबर्स के ऊपर हो, सेम हो बार, जैसे यहां पर 0.32 पे बार है, यहां 0.43 पर बार है, यानी कि यहां दो अंकों के ऊपर बार है, यहां भी दो अंकों के ऊपर बार है, तो आप इसे डायरेक्ट प्लस माइनस कर सकते हैं, इतना लेंदी लिखने की आवश्यकता नहीं है। अगर दोनों में बार आपके सेम है तो आप डायरेक्ट प्लस माइनस कर दीजिए। तो 32 43 को आप जोड़ोगे तो ये आ जाएगा 75, तो सीधे 75 बार लिख दीजिए, बिल्कुल भी सोचने की आवश्यकता नहीं है। अब वो डिपेंड करेगा ऑप्शन में कैसे पूछा गया है। अब ये देखिए यहां पर ये प्लस है, ये प्लस है और ये माइनस है, दोनों पे तीनों पे बार आपके सेम है, तो आप डायरेक्ट जोड़ सकते हैं। 32 और 31 को डायरेक्ट जोड़ सकते हैं, दोनों को जोड़ोगे कितना आएगा 63, और 63 से 42 आपको क्या करना है, माइनस करना है, और 63 से 42 आप माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा, 21 आ जाएगा। तो आप सीधे सीधे क्या कर सकते हैं, यहां पर इसको इसको जोड़ करके इसे घटाओगे तो 21 आएगा 21, तो 0.21 बार डायरेक्ट आप आंसर लिख सकते हैं, डिटेल करने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन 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 अगर इस क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर करिए एक बार और बताइए आप में से कितने बच्चों का आंसर क्या-क्या आ रहा है। क्वेश्चन नंबर 21 एक बार आप ट्राई कीजिए, क्या है 32 नंबर में सुमित? 0.130 या 0.131, किसी बच्चों का 0.30 आ रहा है, one three, one point three zero, कुछ का 1.31 आ रहा है। देखते हैं, देखो इस क्वेश्चन की एक कह सकते हैं एक दिक्कत है। जैसे आप देख रहे होंगे 0.60 बार, 0.40 बार और 0.30 बार, 60 और 40 100 और ये 130, ये हो गया 130, यानी कि जो हमारा बेस 99 है उससे ज्यादा हो गया, उससे क्या हो गया ज्यादा। तो 130 मतलब हमें समझ में आता है 1.30 और हम 1.30 बार लगा देते हैं, लगा देते हैं जी हाँ, लेकिन ये हमारा है गलत। तो जिन बच्चों का ये 1.30 आ रहा है वो सभी बच्चे अपना आंसर कर लें गलत। अब क्यों गलत है? <laughs> बहुत बच्चों का आ रहा है, अब नहीं आएगा आज के बाद, ये गलती करते हैं बच्चे एग्जाम में। समझो समझो बाबूजी, अब इसका मतलब 0.60 का मतलब है 60 बाई 99, पॉइंट फोर ज़ीरो का मतलब forty by ninety nine, point three zero का मतलब थर्टी बाई नाइनटी नाइन, और इन सब का मतलब है one thirty by ninety nine, और इसका मतलब है निन्यानवे एकम निन्यानवे, और निन्यानवे से ये इकतीस अधिक है, और इकतीस बटे निन्यानवे का मतलब होता है वन पॉइंट थ्री वन बार। तो ऑप्शन बी, ऑप्शन बी वाले बच्चे हैं सही, ठीक है। तो ऑप्शन ए वाले बच्चों का आंसर क्या है? गलत। तो अब हम आपको ये क्या बताना चाहते हैं, हम आपको ये बताना चाहते हैं बाबूजी कि जब कभी भी किसी भी क्वेश्चन में, जैसे यहाँ हमें ये क्लियर दिख रहा है कि इसका बेस निन्यानवे होगा, तो जोड़ने घटाने पर निन्यानवे से कम आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको दिख रहा है कि इनको जोड़ने पर निन्यानवे से ज्यादा आएगा, क्यों? क्योंकि बेस निन्यानवे है और निन्यानवे निन्यानवे से ज्यादा आ रहा है, तो आप ये देखेंगे निन्यानवे से कितना ज्यादा आ रहा है, ये नहीं देखेंगे 130 का मतलब 100 से कितना ज्यादा है 30, वो नहीं देखेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ बेस कितना है 99, तो 99 से कितना ज्यादा है वो आप देखेंगे। अब जैसे ये वाला क्वेश्चन देखिए, अब आपका ये गलत नहीं होगा। जैसे ये 50 और 40 90, 90 और 32 122, तो ये 122 बटे निन्यानवे होगा। तो आप इसे 1.22 नहीं लिखेंगे, 122 निन्यानवे से 23 अधिक है, तो एक तेईस बटे निन्यानवे यानी कि 1.23 बार। Option C, option C is the right answer. अब आ गया, अब आ गया महारथियों समझ में आया या फिर नहीं आया अभी भी? अब गलती करोगे इस क्वेश्चन की? अगर ये क्वेश्चन अब एग्जाम में आया तो क्या आप गलती करोगे? हाँ, अब नहीं करोगे ना? अब इस क्वेश्चन को फोड़ आओगे या नहीं फोड़ पाओगे? <laughs> चलो, तो अब ऐसा ही एक स्लाइड हम आपको देते हैं करने के लिए, ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस की, और हमें उम्मीद है कि अब आप इन क्वेश्चन को धुआँ धुआँ कर देंगे। कर दोगे ना? तो नेक काम में देरी कैसी। ये लो छह क्वेश्चन आपका कर रहे हैं इंतजार। को ये कह रहे हैं कौन आएगा वो हीरो जो इन क्वेश्चन को नानी के घर भेजेगा। ठीक है, बचपन में छोटे थे तो क्या बोलते थे, गर्मियों की छुट्टी में कहाँ जाएँगे? नानी के घर जाएँगे और रसमलाई खाएँगे। चलिए रसमलाई बाद में खाना, पहले अब पढ़ाई कर लो। करो बाबूजी, कौन है वो हीरो जो इस क्वेश्चन को बनाएगा जीरो?
या खुद हथियार डाल देगा। चलो इन दोनों को छोड़ दो, स्पेस कम है, करिए। वेरी गुड अजीत, बहुत बढ़िया। अंकुश, और कौन कौन है इसमें? ऑप्शंस नहीं है ना, चलो इन तीन में ऑप्शन है, इन तीन में ऑप्शन नहीं है, इन तीन को करिए। मुकेश, गौरव ठाकुर, गणेश, मनीष, विकास, नेहा, अर्जुन, मनीष, बहुत बढ़िया। चलो करो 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 महारथियों, जल्दी जल्दी करो और करके बताओ कि क्या अब आप सब कर सकते हैं। हाँ हाँ, बैच आपका आप मोबाइल में, अगर आप लैपटॉप में भी चला सकते हैं और मोबाइल में भी चला सकते हैं। अगर आप Careerwill एप्लीकेशन पे जैसे बैच लेते हैं तो एक बच्चा पूछ रहा है, बता देते हैं उसको, आप मोबाइल पर भी चला सकते हैं, आप लैपटॉप में भी चला सकते हैं, दोनों चला सकते हैं। सर यदि एक की जगह दो आए तो आने दो, दो आएगा तो आगे दो हो जाएगा, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे भाई कपिल, एक भी आ सकता है, दो भी आ सकता है। अब जैसे ये देखो, यहां सीधे कर सकते हैं, इन दोनों को जोड़ना है, इसको घटाना है, तो घटाओ भाई, चौंतीस से सत्ताईस जाएगा तो सात बचेगा, सात इसमें जुड़ेगा तो अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस का मतलब पॉइंट फोर एट बार। ये है ना सबका, बता देना हमें, गलत कर दें कहीं तो बता देना आप लोग। पॉइंट टू वन और पॉइंट वन टू को ऐड करेंगे तो पॉइंट थ्री थ्री बार हो जाएगा, और उसके मल्टीप्लाई में आपको दिया गया है इंटू थ्री, मल्टीप्लाई में थ्री दिया गया है तो इंटू थ्री कर देंगे। तो अब आप यहां करेंगे पॉइंट थ्री थ्री बार को लिख सकते हैं thirty three by ninety nine लिख सकते हैं, उसमें थ्री का मल्टीप्लाई करना है और थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो वो कितना आ जाएगा वन, इसका आंसर हो गया वन। तो क्वेश्चन नंबर टू का आंसर वन, ठीक है। अब देखिए इसके आगे, अब ये देखो, अब आप इसमें देखोगे तो 69 और 31 हो गया 100, बड़ा फेमस क्वेश्चन है ये। 100, 100 में 80 जोड़ोगे 180, अब 180 100 से ज्यादा है, तो अगर 100 से ज्यादा है तो आप डायरेक्ट नहीं लिख सकते, आपको देखना पड़ेगा 99 इसका बेस है तो 99 से कितना अधिक है, तो 99 से 81 अधिक है, तो आप डायरेक्ट अब ऐसे पुट कर सकते हैं 1.81 बार। लेकिन अभी हम लिख के दिखा देते हैं आपको 180 अपॉन 99, तो 180 अपॉन 99 मतलब 181 अपॉन 99, तो ये हो गया 1.81 बार। अब समझ में आ गया, अब तो गलत नहीं होगा। सेम यहां पर, यहां पर आप करेंगे तो 37 और 73 100 हो गया, 100 में 14 जोड़ेंगे तो 114 बाई 99। ऐसे लिख के अगर समझोगे ना तो गलती होने के चांसेस खत्म हो जाएंगे। तो ये हो जाएगा आपका 115 बाई 90, गलत जोड़ दिया हमने, एक मिनट, फिर 114 थोड़ी होगा, ये आपका 100 नहीं होगा, ये होगा 80 और 30 110, 110 और 14 1, 124, 124 बाई 99 मतलब 125 बाई 99। तो 25 बाई 99 मतलब 25 के ऊपर बार। अब ऐसे ही इसे देखिए, ये वाला क्वेश्चन 0.4 बार, 0.4 बार, 0.4 बार का अंडर रूट। अब देखो हम सब जानते हैं 0.4 बार का मतलब होगा 4 बाई नाइन, उसका भी अंडर रूट। अब 4 बाई नाइन का अंडर रूट करोगे तो 4 का 2, 9 का 3, 2 बटे तीन आ गया। अब 2 बटे तीन को क्या करोगे, डिवाइड करो। 2 को 3 से डिवाइड कर सकते हो, 2 को डिवाइड कर सकते हो 3 से, जी हाँ। नहीं कटेगा तो दशमलव लगा करके जीरो बढ़ाएँगे, तीन छिंग अठारह, फिर 2 के आगे जीरो, तीन छिंग अठारह, यही चलता रहेगा। तो इसको डिवाइड करोगे तो पॉइंट छह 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 यही आता रहेगा, और इसे लिख सकते हैं पॉइंट सिक्स बार। समझ में आ गया? किसी को कोई दिक्कत तो नहीं है? क्लियर है? इसमें दो आंसर हैं। अरे महान आत्मा, पॉइंट टू बार नहीं होगा। जितने भी बच्चों का पॉइंट टू बार आ रहा है वो सब गलत हैं। 4 का अंडर रूट 2, ऐसे मत कर देना, ये फ्रैक्शन का अंडर रूट हो रहा है। अब इसका बताओ, ये घनमूल है, ये वर्गमूल था, ये घनमूल है। 037, तो 037 में 3 अंकों के ऊपर बार है तो 3 9 से डिवाइड, और उसका भी क्या करेंगे, घनमूल। 37 से काट सकते हो, 37 से काटोगे 999 को, 37 दूनी 74, ऐसे ही काटोगे, और ये 5 2 9। अब ये 7 बार कटेगा, सत सत उनचास, सात इक्कीस पच्चीस, पूरा पूरा कट गया, यानी कि ये 27 बार कट रहा है। तो ये हो जाएगा एक बटे सत्ताईस का घनमूल। अब एक का घनमूल एक, सत्ताईस का घनमूल तीन, और एक को 3 से डिवाइड करोगे तो ये तो हर बच्चा जानता है पॉइंट थ्री थ्री बार, यानी कि पॉइंट थ्री बार। ठीक है, अब इसमें वो वैल्यू कुछ भी लिख सकता है, जरूरी नहीं है पॉइंट फोर बार लिखे, कुछ भी लिख सकता है। तो आप बार वाला जो क्वेश्चन आएगा ना, उस पर पहले आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे, और फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के बाद, सिंप्लीफाई करने के बाद जो भी आएगा उसका फिर वर्गमूल कर देंगे। अब जल्दी से आप हमें बताइए कि क्या आप सबको ये क्लियर है? कर लोगे बाबूजी? कौन सा रिपीट करना है बाबा बताओ? इसमें दो आंसर हैं, कौन से दो आंसर आ गए? <laughs> चलो क्लियर?
डन है। लास्ट वाला रिपीट करना है। देखो लास्ट वाले में कुछ खास नहीं है। देखो पॉइंट, आप क्यूब रूट देखे ही मत अभी, आप इसको देखिए पॉइंट जीरो थ्री सेवन पे बार। अगर आपसे केवल इतना कहा जाता पॉइंट जीरो थ्री सेवन पे बार है तो आप इसे तुरंत कर लेते जीरो थ्री सेवन बटे नौ सौ निन्यानवे और सैंतीस से इसे काटने पर आ जाता सत्ताईस। तुरंत कर लेते नहीं कर लेते? बिल्कुल कर लेते। लेकिन बाबूजी यहाँ खेला हो गया। खेला क्या हो गया कि इसके ऊपर क्या लगा दिया, क्यूब रूट, और अगर इसका क्यूब रूट करेंगे तो एक का एक, सत्ताईस का तीन, और एक को तीन से डिवाइड करने पर क्या आता है वो तो सब जानते हैं। अब हमने रिपीट कर दिया, ठीक है, डन सबको। एक बच्चा आया, किसी को कोई दिक्कत अब तो नहीं है। एक बच्चा कह रहा है सर नौ से क्यों डिवाइड करते हैं? वैसे तो देखो आपको इसकी कोई आवश्यकता नहीं है कि नौ से क्यों डिवाइड करते हैं, लेकिन बच्चा बहुत देर से कमेंट कर रहा है तो बता देते हैं। पच्चीस में क्या देखें, पच्चीस में तो सीधे सीधे जोड़ लिया है। देखो नौ से निन्यानवे से इससे डिवाइड करने का जो फंडा होता है, इसके लिए आपको नौवीं क्लास करनी पड़ेगी। अगर आपने नौवीं क्लास पढ़ी हुई है तो आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। नौवीं क्लास अगर आपने की हुई है तो आपको ये नौवीं क्लास में इसका मिल जाएगा। वैसे इसका रीजन ये होता है, बता देते हैं आपको, वैसे आवश्यकता बिल्कुल है नहीं, एक बच्चे ने पूछा है इसलिए बता देते हैं। जैसे आपको पॉइंट थ्री बार दिया गया है, देखो पॉइंट थ्री बार का मतलब होता है point three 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 three, खत्म ही नहीं होता है ना, इसको हम एक्स मान लेते हैं। जब कभी भी कोई क्वेश्चन में इन्फिनिटी अनंत तक होता है तो उसको एक्स से करते थे स्कूल टाइम में, तो जो एक्स की वैल्यू होगी वही आपका आंसर होगा। अब इसमें क्या करते हैं, इसमें एक काम करते हैं, देखते हैं रिपीटेशन कहाँ से हो रहा है, यानी कहाँ से वैल्यू रिपीट हो रही है। तो रिपीट का मतलब वो दोबारा आ रही हो, तो जैसे पॉइंट के बाद थ्री, फिर इसके बाद यहाँ से रिपीट हो गई, यहाँ से क्या हो रहा है, फिर वो रिपीट हो रहा है। तो जहाँ से रिपीट हो रहा है उससे पहले वाले नंबर को इधर ले आते हैं पॉइंट के। तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसके लिए आप दस का मल्टीप्लाई करोगे। वैसे हम आपको बताते हैं आपके एग्जाम के लिए इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, बस एक दो बच्चे कुछ पूछ रहे थे इसलिए रिपीट कर, इसलिए बता रहे हैं। तो जैसे ही आप इसमें दस का मल्टीप्लाई करोगे ये हो जाएगा दस एक्स, और दस के मल्टीप्लाई करने से ये थ्री यहाँ जाएगा और ये हो जाएगा तीन दशमलव तीन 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 तीन।
अब हमने ये इधर करने का फायदा क्या हुआ, हमें x की वैल्यू पता थी the point three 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 three, और जैसे ही आप अब इसको घटाओगे बाबूजी, तो घटाने से सीधे सीधे 10x से x माइनस होगा तो ये आ जाएगा 9x। पॉइंट के बाद के सारे तीन तीन एक जैसे हैं, ये हो जाएगा जीरो, और इससे इसे घटाओगे ये आ जाएगा तीन, तो x की वैल्यू आ जाएगी तीन बटे नौ। ऐसे आता है, समझ में आया? तो इसलिए अगर यहां पर एक अंक रिपीट हो रहा है तो एक अंक रिपीट हो रहा है तो 10 का मल्टीप्लाई करेंगे और उससे एक कम 9 आएगा, इसलिए 9 से डिवाइड करते हैं। अगर यहां पर दो अंक रिपीट हो रहे होते तो 10 की जगह दो अंकों को इधर लाने के लिए 100 से मल्टीप्लाई करते और 100 से एक कम 99 आता, 99 डिवीजन में आ जाता। तीन अंक रिपीट हो रहे होते तो तीन नौ तीन जीरो मतलब एक हजार से करते। जैसे एक एग्जाम्पल और देख लो, है ना, जैसे ये देखो, इसके बाद खत्म है ये टॉपिक आपका, फिर दूसरा पढ़ाते हैं आपको। जैसे यहीं पर होता मान लो पॉइंट फोर टू बार, तो इसका मतलब होता है point four two four two four two, ये होता है। तो यहां पर हमें क्या करना है, फोर टू के बाद यहां से रिपीट हो रहा है तो इससे पहले बयालीस को उधर ले जाना है, तो उसके लिए सौ का गुणा करना पड़ता है। तो ये हो जाएगा सौ एक्स और ये हो जाएगा बयालीस दशमलव चार दो चार दो चार दो, चलता रहेगा अनंत तक। और अगर हम इसमें से x की वैल्यू दशमलव चार दो चार दो चार दो घटा देते हैं तो ऐसा करने से, घटाने से यहां बचेगा निन्यानवे एक्स और यहां बयालीस से जीरो माइनस होगा बयालीस, और ये सब तो सेम है जो जीरो हो जाएंगे, तो x की वैल्यू बयालीस बटे निन्यानवे। लेकिन हम फिर रिपीट कर रहे हैं, आपको इसकी आवश्यकता नहीं है, ये केवल नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से किसी बच्चे ने पूछा तो हमने बता दिया। अब जल्दी से कमेंट करके बताओ बाबूजी, अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो क्या आप दूसरों का भला करने के लिए इस क्वेश्चन को छोड़ देंगे या फिर फोड़ देंगे? डन, थैंक यू सर। चलिए अच्छी बात है, आपको आ गया, आपको जानना चाहते थे वो आपको मिल गया। हाँ, छोड़ देंगे ना? नहीं सर, फोड़ देंगे। वेरी गुड। चलो, कल बताया था ना, दूसरा का भला तभी कर सकते हो जब खुद कैपेबल हो। अगर खुद कैपेबल नहीं है तो दूसरों का भला नहीं कर सकते। तो यहां पर हमारा फ्रैक्शन हो जाता है बाबूजी समाप्त। चलो अब हम आपको जो कराने वाले हैं वो है नेक्स्ट टॉपिक। तो अब हमारा सिंप्लीफिकेशन में हमने आपको क्या क्या करा दिया, स्क्वायर रूट क्यूब रूट हो गया, और उसके बाद हमने आपको फ्रैक्शन करा दिया। आज कराएंगे घातांक और करणी। स्टार्ट कर देते हैं। नेक्स्ट लिखिए सर्ड्स एंड इंडिसेस। सर्ड्स एंड, ये सब सिंप्लीफिकेशन का पार्ट है। घातांक और करणी, हिंदी में बोलते हैं घातांक और करणी। जानते हैं, सब जानते हैं, थोड़ा थोड़ा सबने पढ़ा है, थोड़ा थोड़ा हम पढ़ा देंगे और उससे आपका बेड़ा पार हो जाएगा। चलो, पॉइंट से पहले अगर अंक के ऊपर बार दिया जाए, आपके सिलेबस में है नहीं, बहुत चीजें होती हैं, लेकिन एक चीज ध्यान रखना, पॉइंट से पहले अगर बार दिया जाता है तो वो रिपीटेशन को नहीं, वो माइनस को इंडिकेट करता है, वो एक अलग चीज होती है। चलो, हाँ, प्रैक्टिस के लिए इसकी शीट डालेंगे, अपलोड करवा देंगे इसकी। अब ये देखिए घातांक और करणी कैसे होता है। जैसे हमने आपसे कहा तीन की घात चार, तो इसमें जो तीन होता है इसे बोला जाता है बेस, हिंदी में बोलते हैं आधार। क्या बोलते हैं? आधार। ऊपर जो लिखा है इसे बोलते हैं पावर और हिंदी में बोलते हैं घात। क्या आप जानते हैं? सब जानते हैं, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। तो थ्री की पावर अगर फोर है तो जो नीचे लिखा होता है नंबर उसे बोलते हैं आधार या बेस, और ऊपर जो लिखा होता है उसे बोलते हैं पावर यानी कि घात, ठीक है। अब देखो, सबसे पहले यहां पर जैसे आपके कुछ बेसिक फॉर्मूले होते हैं जो आप सभी ने अच्छे से पढ़े होंगे, लेकिन फिर भी एक बार रिपीट करना जरूरी है। जिन्होंने पढ़ा है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता है पढ़ा है वो बच्चे नोट कर लें। जैसे एक ये मल्टीप्लाई वाला हो गया और एक बीच में आपका किसका हो गया, डिवीजन वाला हो गया। और ऐसे ही यहां पर देखो दोनों के आधार बराबर हैं, पावर अलग है। दूसरी कंडीशन में पावर आपकी सेम होंगी, आधार अलग होंगे। ऐसे ही यहां पर भी पावर आपकी आ, सेम होंगी, आधार आपके क्या होंगे, अलग। तो पहले तो ये चार देखिए, तो जब कभी किसी भी सर्ड्स एंड इंडिसेस में आपके आधार बेस सेम हो, पावर आपकी अलग हो, ठीक है, तो या तो ये गुणा में होगा या ये भाग में होगा, मल्टीप्लाई या डिवीजन। अगर ये मल्टीप्लाई में है तो पावर आपकी सीधे सीधे जुड़ जाएंगी, तो ये हो जाएगा m plus N. और अगर ये डिवाइड में है तो पावर आपकी सीधे सीधे घट जाती है। ये सबने पढ़ा होगा, याद आ गया होगा सबको। दूसरी कंडीशन, अगर बेस सेम ना हो पावर सेम हो, तो मल्टीप्लाई में अगर पावर सेम हो तो दोनों के ऊपर एक कॉमन पावर लगा देते हैं, a गुणा b की पावर m, और यहां a divided by b की पावर m, ऐसे लगा देते हैं, ठीक है। ये पढ़ा है सबने।
सबने पढ़ा है ना? ओके, अब इसके बाद कुछ और होते हैं, उनको भी देख लीजिए। इसके अलावा कुछ और फॉर्मूले भी होते हैं, वो भी आपको पता होने चाहिए। इसके अलावा पांचवा जो फॉर्मूला आपका आता है वो कुछ ऐसे आता है कि ए की पावर m और उसकी ऊपर भी पावर n हो तो पावर्स का आपस में गुणा हो जाता है, ए की पावर m इंटू एन आपका हो जाता है। ऐसे ही अगर अंडर रूट में कोई पावर आपकी लिखी हो, जैसे a और उसके ऊपर अंडर रूट में कुछ लिखा हो, तो अंडर रूट में अगर कुछ लिखा होता है तो वो पावर उल्टी हो जाती है, जैसे a की पावर वन अपॉन एन। ये सब पढ़ी हुई चीजें होती हैं, वैसे इसमें बहुत बड़ी कोई खास बात नहीं है अगर, लेकिन फिर भी कुछ बच्चे जो नहीं पढ़े होते या भूल जाते हैं। अब जैसे इसके ऊपर पावर m है और उसकी अंडर रूट की पावर n है, तो ऊपर वाली जो पावर है वो ऊपर आ जाएगी और ये अंडर रूट वाली पावर आपकी नीचे। और एक आप सब जानते हैं किसी भी नंबर की पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू वन होती है। एक मिनट नोट कर लो, क्या हो गया आकांक्षा बताओ, अमन क्या करें आप? देखो कमेंट तभी करें जब बहुत जरूरी हो, है ना। चलो अब जल्दी से बताओ, क्या आपने ये सब पढ़े हैं? इसमें कोई बहुत खास बात तो है नहीं। आपने क्या ये सब पढ़े हुए हैं? इसमें कोई खास बात है नहीं। इन फॉर्मूलों में एक बात ध्यान रखना, ये सभी फॉर्मूले जो यूज में लिए जाते हैं वो किसके लिए लिए जाते हैं? या तो ये गुणा के लिए या फिर ये भाग के लिए, जोड़ घटाव में नहीं लगता ये। दूसरी चीज, या तो आधार सेम होना चाहिए बेस, और अगर बेस सेम नहीं है तो पावर सेम होनी चाहिए, यानी कि दोनों में से कोई एक चीज सेम होनी ही चाहिए। दोनों चीजें अलग हैं तो आप तब तक ये नहीं कर सकते जब तक कि दोनों में से कोई एक चीज सेम ना हो। ठीक है, चलो तो अब हम आपको दिखाते हैं इसका पहला पैटर्न। तो जल्दी से आप सभी इसे नोट कर लीजिए, हमें उम्मीद है आप सबका नोट हो गया होगा। चलो अब पहले हम आपको दिखाते हैं एक क्वेश्चन, लॉजिकली समझाते हैं और उसका शॉर्ट बताते हैं दोनों। सर्ड्स एंड इंडिसेस का आज का पहला क्वेश्चन है, ठीक है। तो लॉजिकली बताते हैं, लॉजिक क्या है और शॉर्ट क्या है, दोनों बताते हैं। उसके बाद फिर आपको हम क्वेश्चन करने के लिए देंगे। बहुत ही ये क्वेश्चन बहुत आसान क्वेश्चन है, डायरेक्ट वाले, बस आपने एक बार पढ़े होने चाहिए। अगर आपने नहीं पढ़ा है कभी तो आपको दिक्कत हो सकती है, और अगर आपने ये पढ़े हुए हैं तो आपको दिक्कत बिल्कुल कभी नहीं होगी।
जैसे ये लिखा है आपके सामने root two root two root two root two into में है और चार बार है। ये इन्फिनिटी वाला भी होता है, प्लस माइनस वाला भी होता है, तो कई तरीके से होता है। तो ये एक लिमिट वाला है, ये पहला पैटर्न है सर्ड्स एंड इंडिसेस का। यहां पर एक लिमिट तक आपको दिया जाता है, ठीक है, यानी कि ये दो का मल्टीप्लाई चार बार हो, पांच बार हो, छह बार हो, दस बार हो, कितने भी बार हो सकता है। तो पहले बाबूजी समझ लेते हैं इसका लॉजिक क्या है। लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है, बात को ध्यान सुनना, आगे यूज पड़े, आगे यूज होगा इन सब चीजों का। जब कभी भी अंडर रूट के ऊपर अंडर रूट होते हैं, अंडर रूट होते हैं, बहुत सारे अंडर रूट होते हैं, तो भैया जी इस क्वेश्चन को हमेशा यहां से लास्ट से सॉल्व करते हैं। हर बात को सुनिएगा ध्यान से, कहां से सॉल्व करते हैं? यहां से, यहां से ऐसे सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। लेकिन इस क्वेश्चन में सभी नंबर मल्टीप्लीकेशन में है और मल्टीप्लीकेशन में होने की वजह से आप किधर से भी सॉल्व कर सकते हैं। जैसे मल्टीप्लीकेशन में मान लो दो इंटू तीन इंटू चार लिखा है, तो चाहे आप ऐसे मल्टीप्लाई करो, चाहे आप इधर से ऐसे करो, एक ही बात आएगी। लेकिन अगर मल्टीप्लाई की जगह प्लस माइनस वगैरह कुछ भी होते हैं तो फिर सेम चीज नहीं आएगी। तो कहने का मतलब यह है कि इस क्वेश्चन को आप किधर से भी कर सकते हो, वैसे हमेशा लास्ट से सॉल्व करते हैं। तो अब देखो, जैसे पहला टू देखो, पहला टू है, पहले टू पर कितने रूट हैं? पहले टू पर एक रूट है, और रूट का मतलब क्या होता है? टू की पावर वन बाई टू होता ही नहीं होता। बिल्कुल छोटी छोटी चीजें बता रहे हैं आपको, जिससे कि अगर किसी बच्चे का मैथ्स अच्छा ना हो तो भी उसको दिक्कत ना हो। तो पहले टू पर एक रूट लगा है, एक रूट लगा है मतलब एक बटे दो, फिर क्या आ गया? मल्टीप्लाई। अब दूसरे टू पर आते हैं, तो दूसरे टू पर आपका एक रूट ये, एक रूट यानी एक रूट और आ गया, एक रूट और आ गया तो एक बटे दो और आ गया, तो एक बटे दो इंटू एक बटे दो कितना हो जाएगा? एक बटे चार। अब तीसरे टू पर देखते हैं, तीसरे टू पर देखते हैं तो एक रूट और लगा है, तो एक बटे दो का मल्टीप्लाई और हो जाएगा, तो ये हो गया एक बटे आठ। चौथे टू पर देखते हैं तो एक रूट और लगा है, एक रूट और लगा है तो एक बटे दो और आ जाएगा, तो ये हो जाएगा एक बटे सोलह। बिल्कुल छोटे छोटे पॉइंट्स भी बता रहे हैं हम आपको इसीलिए। अब हमने बताया था देखो आधार सबके क्या हो गए एक जैसे, और ये मल्टीप्लाई में है, और अभी हमने बताया था कि अगर मल्टीप्लाई में आधार सेम हो तो पावर आपकी जुड़ जाती है। तो यहां पर दो की पावर जितनी भी है एक बटे दो, एक बटे चार, एक बटे आठ और एक बटे सोलह जुड़ जाएंगी। और अब हमें उम्मीद है कि कोई आप में से ये नहीं पूछेगा कि एक बटे दो, एक बटे चार, एक बटे आठ और एक बटे सोलह को कैसे जोड़ेंगे। एलसीएम सोलह आएगा, ये आठ चार दो और एक आएगा, तो ये आ जाएगा फिफ्टीन बाई सिक्सटीन, पंद्रह बटे सोलह, ठीक है।
तो ये आपका हो गया लॉजिक। क्या हो गया बाबूजी? ये हो गया आपका लॉजिक। लेकिन एग्जाम में आपको ये सब नहीं करना है, ये केवल नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से था। अगर ऐसा कभी भी कोई क्वेश्चन आएगा तो आप एग्जाम में डायरेक्ट करेंगे, और वो कैसे करेंगे अब हमारी बात को ध्यान से सुनिए। डायरेक्ट कैसे करेंगे, जैसे यहां पर हमें पता है अंडर रूट में दो लिखा होता है, क्या लिखा होता है? दो, कुछ नहीं होता, दो मानते हैं, तो बस इनका मल्टीप्लाई करो, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, कितना आया? सोलह। जितना आए उससे एक कम करके ऊपर लिख दो, यही आंसर, खत्म। ये बहुत फेमस चीजें हैं। अगर आपने थोड़ी भी कहीं पढ़ाई करी है और आपने ये नहीं पढ़ा है, ये वाला और इससे अगले वाला, तो समझ लो आपने पढ़ाई करी नहीं है, क्योंकि ये तो बिल्कुल बेसिक है। कहीं पर भी आप किसी से भी पढ़ेंगे, थोड़ा खुद भी पढ़ेंगे तो भी आपको ये पता होना चाहिए, ये सबको पता होता है। तो अगर जिनको नहीं पता है वो बच्चे समझ सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, जितना भी आएगा उससे एक कम करके ऊपर लिख देंगे, वही आपका आंसर। गुड आफ्टरनून। चलिए अब क्वेश्चन दे दें, चलो लो। अरे तुम कहां गए? ये रहे। बताओ, बिना पेन वाले क्वेश्चन है, इनके लिए पेन यूज करोगे तो बुरा मान जाएगा एग्जामिनर, कहेगा ये बच्चा अच्छा नहीं है, पेन से कर रहा है इन क्वेश्चन को, ये कोई पेन वाले क्वेश्चन थोड़ी है। करो बाबूजी, भेज दो नानी के घर। <laughs> वेरी गुड, बहुत बहुत खूब। चलिए सबका आंसर आने लगे हैं, ऑप्शन ए आ रहे हैं, तो ऑप्शन ए वाले बच्चे सही हैं? हैं? देखें पहले का ऑप्शन ए, ये तो सेम आ गया, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, कितना आ रहा है? सोलह। अरे तेरी तो सोलह आ रहा है भाई, तो सोलह आ रहा है तो सोलह से एक कम पंद्रह, पंद्रह बटे सोलह, यही आंसर। अब देखो दो दूनी चार दूनी आठ, आठ आ रहा है, आठ से एक कम सात, यही आंसर। बच्चे पांच का मल्टीप्लाई कर देते हैं, पांच का मल्टीप्लाई नहीं करना। दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस आ रहा है, बत्तीस से एक कम इकतीस, इकतीस बटे बत्तीस, option C is the right answer. तो ये कोई क्वेश्चन थोड़ी है, ये तो मजाक है, मजाक है, ये कोई अपने आप में क्वेश्चन ऐसे खास नहीं है। अब हम चलते हैं बाबूजी, हमें उम्मीद है इस पहले क्वेश्चन में तो किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगर ये मल्टीप्लाई में एक लिमिट तक है, तो आप इसे डायरेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्वेश्चन के नाम पर क्या है, मजाक चल रहा है। अब देखते हैं दूसरा। दूसरा जो पैटर्न है वो आपका तीन तरीके से आता है। अब ध्यान रखना, दूसरा जो पैटर्न है वो आपका तीन तरीके से आता है बाबूजी, ध्यान रखिएगा हमारी बात को। वैसे तो आप लोग टैलेंटेड हो, इसमें कोई शक नहीं है। इसमें तीन क्वेश्चन बनते हैं। अंडर रूट एक्स, एक्स लिख देते हैं, एक्स और एक्स अप टू आपका इंफिनिटी। दूसरा क्वेश्चन बनता है अंडर रूट एक्स, ये प्लस की जगह किसमें आ जाएगा, माइनस में, ये भी अप टू इंफिनिटी। तीसरा क्वेश्चन बनता है under root x into under root x into under root x, ये भी आपका कहां तक आएगा, अप टू इंफिनिटी। अब देखो ध्यान से देखो, अब ये अनंत वाले क्वेश्चन है। सर क्वेश्चन नंबर पांच में तो पांच दिया हुआ है, वही तो हम कह रहे थे। अरे ये पांच से मतलब नहीं होता, हमें इस पांच से कोई मतलब ही नहीं है, हमें इसकी जो पावर दो लिखी हुई है उससे मतलब है। दो दूनी चार दूनी आठ, पावर जोड़ रही है। तो हर्ष ध्यान दीजिए इस बात का, पांच जो लिखा हुआ है उस पे फोकस मत कीजिए। तो ये आपका अप टू क्या है, इंफिनिटी। इंफिनिटी यानी अनंत, जिसका कोई अंत ना हो। तो अब ये क्वेश्चन देखो, मल्टीप्लाई वाले का आंसर हमेशा वही होता है जो नंबर लिखा हो। अगर अनंत वाला क्वेश्चन है और अनंत वाले क्वेश्चन में जैसे x into x into x लिखा हुआ है, तो हमेशा इसका वही आंसर होगा जो आपको अंदर अंडर रूट के लिखा हुआ है। लेकिन प्लस माइनस वाले में क्या होता है, प्लस माइनस वाले में दो कंडीशन बनती हैं। एक ऐसा नंबर जिसका फैक्टर हो जाए, अभी हम समझाएंगे आपको, या फिर एक ऐसा नंबर जिसका फैक्टर ना हो। तो पहले हम बात करते हैं फैक्टर वाले। वैसे तो आपके एग्जाम में ज्यादातर चांसेस फैक्टर वाले के ही आने के हैं, लेकिन हम आपको वो भी बताएंगे कि अगर फैक्टर ना हो तो क्या करना है। तो अगर फैक्टर हो जाए तो इससे अच्छी बात कोई नहीं हो सकती, और अगर फैक्टर ना हो जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो एक चीज ध्यान रखिएगा, चाहो तो लिख लो, इसमें तीन कंडीशन होती है, एक प्लस वाली, एक माइनस वाली और एक मल्टीप्लाई वाली। तो प्लस का मतलब होता है बड़ा और माइनस का मतलब होता है छोटा, और मल्टीप्लाई का मतलब वही संख्या, वही संख्या मतलब वही आंसर होगा जो दी हुई है, ठीक है।
तो अगर प्लस वाला पूछा जाएगा तो प्लस का मतलब बड़ा, और मल्टीप्लाई माइनस वाला पूछा जाएगा तो माइनस का मतलब छोटा, और अगर मल्टीप्लाई पूछा जाएगा तो उसका आंसर वही होगा। तो सबसे पहले तो आप ये देखो कि अगर इस क्वेश्चन में कोई ऐसा नंबर आता है जिसके गुणनखंड हो सकते हैं, और गुणनखंड ऐसे होने चाहिए जिनका अंतर क्या होना चाहिए, एक। लिख लेना, दो तरीके से आता है, या तो गुणनखंड हो सकते हैं फैक्टर, या फिर फैक्टर नहीं हो सकते। तो अगर आप इसके फैक्टर करेंगे तो फैक्टर आप ऐसे करेंगे कि उन फैक्टर का जो अंतर है वो फैक्टर का अंतर कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए। फैक्टर जानते हैं, फैक्टर मतलब गुणनखंड। जैसे दो, दो के ऐसे फैक्टर, फैक्टर मतलब ऐसे दो नंबर जिनका मल्टीप्लाई दो हो, तो वो नंबर क्या होंगे, एक इंटू दो, एक और दो, इनका मल्टीप्लाई दो है। अब इनका अंतर भी एक होना चाहिए, अंतर एक है। अब जैसे छह के फैक्टर दो इंटू तीन होते हैं, अब आप कहेंगे छह के फैक्टर तो एक इंटू छह भी होता है, लेकिन एक और छह में क्या अंतर एक का है? जी नहीं। तो अंतर एक का होना चाहिए, दो और तीन में एक का अंतर है, तो मतलब ये सही है। ऐसे ही बारह दिया जाए तो बारह के फैक्टर जिसमें अंतर एक का हो वो तीन और चार होंगे, बीस के फैक्टर चार और पांच होंगे, और तीस के फैक्टर पांच और छह होंगे। तो या तो आपको ऐसा क्वेश्चन दिया जाएगा जिसके फैक्टर पॉसिबल हैं, या फिर फैक्टर पॉसिबल नहीं है, लेकिन आपके एग्जाम में आने के, अगर आपके एग्जाम में आएगा तो चांसेस पूरे उसी के हैं जिसके फैक्टर हो सकते हैं। तो अगर फैक्टर हो सकते हैं तो आप उसके ऐसे फैक्टर करेंगे जिनका अंतर क्या होगा, एक। अगर क्वेश्चन प्लस वाला पूछता है तो प्लस वाला मतलब इन फैक्टर में जो भी बड़ा वाला नंबर है वो उसका आंसर होगा, और अगर माइनस वाला पूछता है तो जो छोटा वाला है वो आपका आंसर होगा। और गुणा में पूछता है तो गुणा में तो सोचना नहीं है, जो नंबर लिखा हुआ है वही आपका आंसर होगा। ठीक है, देखो अब ये देखिए पहला क्वेश्चन, अब बताइए जैसे ये पहला क्वेश्चन है, अब देखो ये प्लस में है, अनंत वाला है, अंदर क्या लिखा है, छह। अब छह लिखा है तो छह के गुणनखंड जिनका अंतर कितना हो, एक, तो अंतर एक वाले गुणनखंड क्या होंगे, दो और तीन। अब इसमें प्लस का मतलब किससे होता है, बड़े वाले से, तो बड़ा वाला कितना है, तीन, यही आपका आंसर, खत्म। ठीक है, अब देखिए यहां कितना है, बयालीस, बयालीस के ऐसे फैक्टर जिनका अंतर एक हो वो होंगे छह और सात। अब प्लस वाला पूछा या माइनस वाला, प्लस वाला पूछा है तो आंसर बड़ा वाला यानी कि सेवन, खत्म। तो फर्जी क्वेश्चन है ये सब, सब फर्जी क्वेश्चन है, क्वेश्चन के नाम पे मजाक है अगर आपने पढ़ा हुआ है तो, और अगर नहीं पढ़ा है तो काला अक्षर भैंस बराबर। अब ये बहत्तर है, बहत्तर के गुणनखंड ऐसे जिसमें अंतर एक का हो वो होंगे आठ और नौ, लेकिन ये प्लस वाला नहीं है, ये माइनस हो गया, गलत लिखा है।
ये प्लस वाला नहीं है, ये कौन सा है? माइनस वाला। तो माइनस में छोटा, छोटा क्या है? एट, यही आंसर, खत्म। तो मजाक नहीं है ये क्वेश्चन, आ जाए बस। अब ये आपका यहां पर ये कौन सा है? गुणा वाला है, और गुणा वाले में तो सोचना नहीं है, गुणा वाले में तो 24 लिखा है ना, तो 24 लिखा है तो आंसर भी 24 ही होगा, खत्म। तो अगर इसके फैक्टर हो जाते हैं तो समझ लो ये क्वेश्चन नहीं मजाक है। लेकिन बाबूजी अगर फैक्टर नहीं भी होते हैं तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अभी हम आपको वो बताएंगे जिनके फैक्टर नहीं होते हैं, लेकिन उससे पहले एक स्लाइड और कर लो। जैसे देखो इसी को देने का एक तरीका देखो ये भी है, ये देखो ये दो क्वेश्चन भी वैसे ही है। X बराबर अंडर रूट चार इंटू अंडर रूट चार इंटू अंडर रूट चार, तो x की वैल्यू क्या होगी? क्योंकि ये मल्टीप्लाई में है तो मल्टीप्लाई में तो सोचना ही नहीं है, मल्टीप्लाई में तो जो नंबर लिखा होता है वही आपका क्या हो जाता है आंसर। तो इसका आंसर चार ही हो जाएगा। लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन की बात करें तो इसका बताओ इसका आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर तेरह, इसका आंसर क्या होगा? करिए, वेरी गुड। देखिए यहां पर क्या लिखा है 20, 20 के फैक्टर क्या होते हैं? 20 के जो फैक्टर होते हैं वो आपके होंगे बाबूजी 20 बराबर पांच गुणा चार। अब क्योंकि ये प्लस वाला है तो प्लस में आंसर कितना होगा पांच। तो यहां एक्स स्क्वायर माइनस बीस की बराबर में ये जो नंबर लिखा हुआ है इस नंबर की जगह आप लिख सकते हैं इसकी वैल्यू आएगी पांच। तो इस हिसाब से एक्स स्क्वायर की वैल्यू 20 उधर जाके जुड़ जाएगा 25, तो इस हिसाब से x की वैल्यू पांच। यही आपका आंसर, खत्म। अब बताइए, तो ये तो फर्जी था, ये क्वेश्चन तो फर्जी था या ये क्वेश्चन फर्जी नहीं था? बिल्कुल फर्जी क्वेश्चन था। अब आपकी बात आती है कि अगर इसके फैक्टर ना हो तो, तो ये लास्ट है। वैसे हम आपको बता दें कांस्टेबल, यूपी कांस्टेबल के एग्जाम में ये फैक्टर होने वाला ही आएगा अगर आया तो। सर्ड्स एंड इंडिसेस से अगर ये वाला पैटर्न आया तो यही आएगा जिसके फैक्टर हो सकते हैं, ये नहीं आएगा जिसके फैक्टर ना हो सके। चांसेस बहुत कम है ना के बराबर, लेकिन बताना जरूरी है तो हम आपको बता देते हैं कि अगर ऐसे नंबर आ जाएं जिसके फैक्टर ना हो रहा हो, जैसे मान लो यहां पर आपका छह है, छह की जगह सात होता तो सात के फैक्टर नहीं होते, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसके लिए एक फॉर्मूला लिख लीजिए फोर एक्स प्लस वन अंडर रूट में अगर ये प्लस वाला है तो इसमें प्लस वन करके बाई टू कर दो, और फोर एक्स प्लस वन में अगर ये माइनस वाला है तो बस इसमें माइनस वन करके बाई टू कर दो। तो root four x plus one same है, root four x plus one आपका सेम है, मतलब जो भी संख्या लिखी है उसके चार गुने में एक जोड़ दो। ये तो दोनों में सेम है, प्लस वाले में भी माइनस वाले में भी। अगर प्लस वाला पूछा जाए तो plus one by two, minus वाला पूछा जाए तो माइनस वन बाई टू। आप इसे ऐसे कर सकते हैं, ठीक है। ये जरूरी नहीं है कि आप उसी क्वेश्चन में लगाएँगे जिसके फैक्टर ना हो, आप इन्हें उस क्वेश्चन में भी लगा सकते हैं जिसके फैक्टर पॉसिबल हैं। तो जहाँ फैक्टर पॉसिबल है वहाँ पर भी ये फॉर्मूला यूज कर सकते हैं, लेकिन वहाँ हमारा डायरेक्ट हो रहा है तो फॉर्मूले की आवश्यकता नहीं है। चलो अब ये एग्जाम्पल देखो, इसके ये चार एग्जाम्पल देख लो, चार क्वेश्चन हैं आपके सामने, लिखते ही खत्म है, बस आपने ये चीजें पढ़ी हुई होनी चाहिए। तो इसमें दो चीजें हैं, अगर प्लस वाला आएगा तो four x plus one under root में लिख के प्लस वन बाई टू करेंगे, और अगर माइनस वाला आएगा तो four x plus one under root में लिख के माइनस वन बाई टू करेंगे, बस खत्म। तो ये प्लस वाला है, एक्स की जगह क्या लेंगे हम, तीन, तो यहाँ लिखेंगे चार एक्स प्लस वन, एक्स की जगह तीन लिख लो, इतना लेंदी क्यों लिखो फालतू में, चार एक्स की जगह तीन प्लस वन, ये तो अंडर रूट में आएगा, फिर इसमें प्लस वन बाई टू कर देंगे तो बारह और एक तेरह, तो ये हो गया रूट तेरह plus one by two, option A खत्म खत्म। <laughs> अब बताओ ये कौन सा है, माइनस वाला, तो अंडर रूट में तो वही आएगा चार एक्स प्लस वन, चार इंटू तीन प्लस वन, लेकिन क्योंकि ये माइनस वाला है तो बस माइनस वन बाई टू कर देंगे, तो ये हो जाएगा रूट में तेरह माइनस, गलत लिखा है क्या इसमें, इसमें ऑप्शन गलत टाइप कर दिए क्या, गलत है, इसके ऑप्शन गलत हैं, इसमें तीन की जगह गलत कर दिया, ये ऑप्शंस रॉन्ग हैं, एक ऑप्शन लिख लीजिए root thirteen minus one by two, हाँ ऑप्शन गलत है इसके, सही कर लो। ये देखिए अब ये यहाँ पर माइनस वाला है तो ये क्या होगा चार एक्स, एक्स की जगह पाँच प्लस वन तो इक्कीस, और माइनस वाला है तो माइनस वन बाई टू, तो ये हो जाएगा रूट इक्कीस minus one by two, option B खत्म। अब जैसे यहाँ पर अंतिम, जैसे ये आपका प्लस वाला है तो चार एक्स की जगह सात प्लस वन, ये तो लिख लो, ये कितना हो गया उनतीस, उनतीस में प्लस वाला है तो प्लस वन बाई टू, तो रूट उनतीस plus one by two, option D, option D is the right answer.
अब पता नहीं हमें ऐसा क्यों लग रहा है कि आप लोगों को यह समझ में आ गया है। क्या हम सही सोच रहे हैं? बताओ, क्या हम सही सोच रहे हैं कि आपको यह समझ में आ गया है? बताओ, जल्दी से कंफर्म करो, क्योंकि कल जो कराएँगे ना वो क्वेश्चन है सर्ड्स एंड इंडिसेस के। कल हम वो क्वेश्चन कराएँगे सर्ड्स एंड इंडिसेस में जो ज्यादा पैटर्न में चल रहे हैं आजकल एग्जाम में, वो बहुत ज्यादा पूछा जाता है। मतलब ये समझ लीजिए, किस्मत खराब ही हो तो ही कल की क्लास में से क्वेश्चन नहीं मिलेगा, किस्मत थोड़ी भी सही हुई, भगवान की थोड़ी भी कृपा हुई, तो कल जो हम पढ़ाएँगे उसमें से आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। हम आपको दिखाएँगे भी स्पेशली कैसा क्वेश्चन पूछा जाता है। मजा आ गया? चलो मस्त क्लास है सर, क्लियर है सर, चलो अच्छी बात है। मल्टीप्लाई वाला तो बता दो, अरे महान आत्मा कहाँ से छलांग लगा लें। मल्टीप्लाई वाले में तो कोई दिक्कत ही नहीं है, मल्टीप्लाई वाले में तो जो लिखा होता है वही नंबर होता है। अगर ये मल्टीप्लाई में होता तो आंसर सात ही होता, ये मल्टीप्लाई में होता तो जो नंबर तीन लिखा है आंसर वही होता। तो मल्टीप्लाई वाले में तो सोचना ही नहीं है, उसमें कहाँ दिक्कत है। छलांग लगा दें ऊपर से, हैं? चलो कोई नहीं, ध्यान रखो इस बात का। तो आज के लिए महारथियों इतना ही रखते हैं। उम्मीद करते हैं हमने जो आपको पढ़ाया है वो आपको अच्छे से समझ में आया होगा, और जब आप एग्जाम में क्वेश्चन करेंगे तो चेहरे पे आपकी मुस्कान होगी। और इसी के साथ आज की आपकी सेवा हम समाप्त करते हैं। चलिए महारथियों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।